गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं राकेश कुमार यादव। मैं आज आपके लिए Math के कुछ क्वेश्चन लेकर आया हूं जो railway और ssc एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन, किसी धन किसी निश्चित धनराशि पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 309, चक्रवृद्धि ब्याज सी आई, सी आई कितना है 309 और साधारण ब्याज S I simple interest, simple interest कितना है 300। तो वार्षिक ब्याज दर, तो दो वर्ष का साधारण ब्याज 300 है तो एक साल का कितना हो जाएगा, एक साल का 150, एक साल का 150, 150 पर कितना ब्याज मिल रहा है 9 रुपया, तो 9 बटा कितना 150 इंटू 100, ये दो बार, ये तीन बार, तीन से नौ, तीन बार तीन इंटू दो, तीन इंटू दो छह प्रतिशत। आगे देखिए स्टूडेंट्स दूसरा क्वेश्चन, यदि किसी त्रिभुज का परिमाप 28 सेमी है और इसकी अंतर त्रिज्या 3.5 सेमी है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल, परिमाप कितना है 28 सेमी, परिमाप 28 सेमी, 28 सेंटीमीटर और अंतर त्रिज्या, अंतर त्रिज्या, अंतर त्रिज्या, अंतर त्रिज्या कितनी है 3.5, 3.5। तो त्रिभुज का, त्रिभुज का क्षेत्रफल एस बराबर त्रिभुज का परिमाप बटा दो, त्रिभुज का परिमाप बटा दो, परिमाप कितना है 28 बटा दो, एस बराबर हो जाएगा 14, एस बराबर 14। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल अंतर त्रिज्या इंटू अर्ध परिमाप, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर अंतर त्रिज्या इंटू अंतर त्रिज्या इंटू अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप। तो अंतर त्रिज्या कितनी है 3.5 इंटू अर्ध परिमाप कितना है 14, 3.5 इंटू 14 बराबर उनचालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। आगे देखिए स्टूडेंट तीसरा क्वेश्चन, 42 घोड़े 27 दिनों में 270 किग्रा मकई खाते हैं, तो 42 घोड़े कितने किग्रा मकई, 270 किग्रा मकई कितने दिन में, 27 दिन में। तो केवल 21 घोड़े 300 किग्रा मकई कितने दिन में खाएंगे? तो तिरछा मल्टीप्लाई करने पर बयालीस इंटू तीन सौ इंटू सत्ताईस बटा इक्कीस इंटू दो सौ सत्तर इंटू अक्स। इक्कीस से बयालीस, इक्कीस से दो बार, ज़ीरो से ज़ीरो, सत्ताईस से सत्ताईस, अक्स बराबर साठ दिन। आगे देखें स्टूडेंट्स, चौथा क्वेश्चन, दो अनुपात तीन के अनुपात वाली दो संख्याओं का लस है अड़तालीस तो उनका योग कितना होगा? तो संख्या हो जाएगी दो अक्ष और तीन अक्ष, लस कितना है? अड़तालीस, दो अक्ष और तीन अक्ष, तो अक्ष इंटू दो इंटू तीन बराबर अड़तालीस, ये हो जाएगी छह अक्ष बराबर अड़तालीस, अक्ष बराबर आठ, अक्ष बराबर आठ, तो उन संख्याओं का योग, तो संख्या हो जाएगी दो अक्ष प्लस तीन अक्ष, दो और तीन पाँच इंटू अक्ष का मान आठ, तो हो जाएगा आठ पंजे चालीस। आगे देखें स्टूडेंट्स पांचवा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन स्टार के स्थान पर क्या होगा? तो स्टार के स्थान पर एक तो एक सही एक बटा चार प्लस एक सही एक बटा छह माइनस एक सही एक बटा आठ बराबर स्टार प्लस एक सही एक बटा बारह। तो चार एकम चार एक पाँच बटा चार प्लस छह एकम छह एक सात बटा छह माइनस आठ एकम आठ, आठ में से एक चला गया सात बटा आठ, आठ माइनस सात आठ नौ बटा आठ बराबर स्टार प्लस बारह एकम बारह एक तेरह बटा बारह। इधर अपन एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम आ जाएगा आठ तिया चौबीस, छह पंजू तीस प्लस छह चौका चौबीस, सात चौका अट्ठाईस माइनस आठ तिया चौबीस, नौ ती सत्ताईस बराबर स्टार प्लस तेरह बटा बारह। ये हो जाएगा अट्ठावन माइनस सत्ताईस बटा चौबीस बराबर स्टार प्लस तेरह बटा बारह। ये हो जाएगा इकतीस बटा चौबीस, इकतीस बटा चौबीस स्टार प्लस तेरह बटा बारह स्टार बराबर इकतीस बटा चौबीस माइनस तेरह बटा बारह बारह आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा एलसीएम, इकतीस माइनस छब्बीस, इकतीस माइनस छब्बीस, पाँच बटा चौबीस। आगे देखें स्टूडेंट्स छठवां क्वेश्चन, यदि ए और बी की आयु का अनुपात पाँच अनुपात छह है और उनकी आयु का योग पचपन है, ए और बी का अनुपात कितना है? पाँच अनुपात छह, योग कितना है? पचपन, पचपन बटा अनुपात का योग छह और पाँच ग्यारह, किससे चला जाएगा? पाँच से, तो एक की आयु पाँच इंटू पाँच पच्चीस वर्ष, बी की आयु हो जाएगी तीस वर्ष। आगे देखें स्टूडेंट सातवां क्वेश्चन, एक दो अंक की संख्या के इकाई के स्थान पे तीन, इकाई के स्थान पे कितना है? तीन, दो अंक की संख्या हो जाएगी दस अक्स प्लस इकाई के स्थान पे तीन, इकाई के स्थान पे तीन और अंकों का योग इसके इकाई इस संख्या का एक बटा सात है, इस संख्या का अंकों का योग हो जाएगा अक्स प्लस तीन, तो हो जाएगी एक बटा सात दस अक्स प्लस तीन, दस अक्स प्लस तीन बराबर अक्स प्लस तीन, तो ये हो जाएगा दस अक्स प्लस तीन बराबर सात अक्स प्लस इक्कीस, ये हो जाएगी तीन अक्स बराबर अठारह अक्स बराबर छः, अक्स बराबर छः। तो संख्या ज्ञात कीजिए, तो संख्या हो जाएगी दस इंटू छः प्लस तीन, दस के साठ प्लस तीन, संख्या हो जाएगी तिरसठ। आगे देखिए स्टूडेंट्स आठवां क्वेश्चन, दो संख्याएँ तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, उनका एलसीएम सेवेंटी फाइव है, उनका मैसेप है ज्ञात कीजिए। तो संख्या हो जाएगी तीन अक्ष और पाँच अक्ष, इनका एलसीएम कितना है? सेवेंटी फाइव, तो हो जाएगी अक्ष तीन इंटू पाँच बराबर सेवेंटी फाइव, पाँच तीन पंद्रह, अक्ष बराबर पिचहत्तर, अक्ष बराबर पाँच, अक्ष बराबर पाँच, तो इनका H C F, H C F हो जाएगी, एच सी एफ निकालने के लिए L C M into H C F बराबर पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या। तो अपन को एच सी एफ निकालना है, एच सी एफ निकालना है तो पहली संख्या हो जाएगी तीन इंटू पाँच प्लस दूसरी संख्या पाँच इंटू पाँच बटा एलसीएम कितना है सेवेंटी फाइव, तो ऊपर हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा पाँच तीन पंजे पंद्रह।
पंद्रह इंटू पच्चीस बटा पिचहत्तर, पच्चीस से तीन बार ये हो जाएगा पाँच इनका एच सी एफ। आगे देखें स्टूडेंट्स नौवा क्वेश्चन, यदि दो हजार दो हजार पाँच सौ आठ बटा दो हजार पाँच सौ आठ बटा बारह बारह पॉइंट चौवन प्लस एक्स एक्स इंटू एक्स इंटू ग्यारह बराबर दो सौ, तो ये हो जाएगा पॉइंटर जाएगा ऊपर चला जाएगा, ऊपर आ जाएगा दो सौ, तो ये इससे चला जाएगा दो बार, ये इससे चला जाएगा दो, दो बार, तो ये हो जाएगा दो सौ प्लस दो सौ प्लस एक्स इंटू दो सौ प्लस एक्स इंटू ग्यारह बराबर दो सौ, तो हो जाएगा दो सौ प्लस ग्यारह एक्स बराबर दो सौ, दो सौ प्लस ग्यारह एक्स बराबर दो सौ, ग्यारह एक्स बराबर जीरो, एक्स बराबर जीरो बटा ग्यारह, तो एक्स का मान हो जाएगा जीरो। आगे देखिए स्टूडेंट्स दसवां क्वेश्चन, जीरो पॉइंट जीरो चार into zero point zero point zero एक दो तीन, तो नीचे आ जाएगा इसका तो आ जाएगा सौ, इसका आ जाएगा दस हजार। चार से मल्टीप्लाई चार तीन बारह का दो, हासिल की एक, चार दूनी आठ एक नौ, चार एकम चार, चार सौ बानवे बटा दस की कितनी जीरो, तीन चार पाँच और छः जीरो, तो हो जाएगी चार सौ बानवे एक दो तीन, जीरो पॉइंट जीरो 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 चार नौ और दो, ये हो जाएगी चार सौ बानवे, फिर तीन जीरो, फिर पॉइंट, फिर zero, zero point zero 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 चार सौ बानवे। आगे देखिए स्टूडेंट्स ग्यारहवा क्वेश्चन, पी अकेला एक कार्य को कितने दिन में, अठारह दिन में, तो पी अकेला एक कार्य को अठारह दिन में, पी और क्यू एक साथ कार्य करते हुए पंद्रह दिन में, पी प्लस क्यू कार्य करते हुए कितने दिन में, पंद्रह दिन में, दोनों का लघुत्तम नब्बे, अठारह पंजे नब्बे, पंद्रह छिगे नब्बे। पी की स्पीड, पी की स्पीड पाँच की, पी की स्पीड पाँच की और क्यू की स्पीड एक की। उन्होंने एक साथ कार्य करना शुरू किया, दस दिन के बाद, दस दिन के बाद।
दस दिन के बाद क्यू ने कार्य करना छोड़ दिया। दस दिन तक, दस दिन तक मतलब छह की स्पीड से कितने दिन तक कार्य किया? दस दिन तक। साठ काम कर दिया तो नब्बे माइनस साठ, तीस काम बचा। तीस काम को कौन करेगा? पी अकेले उस कार्य को पूरा करता है। पी को शेष कार्य करने में कितने दिन? पी की स्पीड कितनी है? पांच की। तीस काम को पांच की स्पीड से छह दिन में। आगे देखें स्टूडेंट्स, यदि चौसठ की राशि दो वर्ष में बढ़कर तिरासी पॉइंट बीस हो जाती है तो साधारण ब्याज की उसी प्रतिशत दर से छियासी की राशि चार वर्ष में कितनी हो जाएगी? कितनी हो जाती है दो वर्ष में? चौसठ से बढ़कर कितनी? तिरासी पॉइंट बीस। कितनी बढ़ गई? उन्नीस पॉइंट बीस। तो दर तो दर निकालने के लिए ब्याज हो जाए तो साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है मूलधन मूलधन ब्याज का फॉर्मूला होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटा सौ, समय बटा सौ। तो अपन को क्या निकालना है? अपन को दर निकालना है। तो दर बराबर, दर बराबर हो जाएगा ब्याज इंटू सौ बटा मूलधन इंटू मूलधन इंटू समय। ब्याज कितना है? उन्नीस पॉइंट बीस इंटू सौ बटा मूलधन कितना है? चौसठ इंटू समय कितना है? दो। पॉइंट हट जाएगा, नीचे आ जाएगा सौ, सौ से सौ चला जाएगा। एक सौ अट्ठाईस, ये कितनी बार जाएगा? पंद्रह बार, पंद्रह प्रतिशत दर हो जाएगी पंद्रह प्रतिशत। तो छियासी की राशि, छियासी की राशि तो मूलधन छियासी रुपए मूलधन गुणा दर कितनी? पंद्रह इंटू समय कितना है? चार वर्ष बटा सौ, सौ। तो चार से ये पच्चीस बार, ये पचम पच्चीस, ये पाँच तीन पंद्रह, छियासी इंटू तीन, तीन चिकू अठारह का आठ हासिल की एक, तीन अंटा चौबीस एक पच्चीस, दो सौ अट्ठावन बटा पाँच, पचम पच्चीस, पाँच एकम पाँच, तीन इक्यावन सही तीन बटा पाँच, इक्यावन सही तीन बटा पाँच ब्याज हो जाएगा। आगे देखिए स्टूडेंट्स, 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 10 सेकंड में 100 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार कर जाती है। तो इसकी चाल तो 100 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को तब पार करेगी, ये 100 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म हो जाएगा और ये 120 मीटर लंबी रेलगाड़ी। कुल कितनी दूरी तय की? 220 मीटर। 220 बटा कितने सेकंड में? 10 सेकंड में। इंटू ज़ीरो, इंटू नहीं लगाना है, ये आ जाएगा ज़ीरो से ज़ीरो, बाईस मीटर प्रति सेकंड, बाईस मीटर प्रति सेकंड। आगे देखें स्टूडेंट्स चौदहवा क्वेश्चन, एक समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप बत्तीस सेमी है और इसके आधार और समान भुजाओं, आधार समान भुजाओं का छह बटा पांच गुना है, तो क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। एक समद्विबाहु त्रिभुज, तो ये हो जाएगा समद्विबाहु त्रिभुज, आधार समान भुजाओं का कितना गुना है? अगर समान भुजा अगर पांच है, ये भी पांच हो जाएगी, तो ये हो जाएगा छह, पांच दूनी दस और छह सोलह, तो ये बत्तीस है तो दो गुना है, ज्यादा है, तो ये हो जाएगा दस, ये हो जाएगा बारह, ये हो जाएगा दस। तो इसका क्षेत्रफल एक बीच में लाइन खींचने पर ये हो जाएगा छह, ये छह, ये हो जाएगा फिर आठ, तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा क्षेत्रफल एक बटा दो, आधार कितना है बारह इंटू ऊंचाई कितनी है आठ, दो से छह बार, छह इंटू आठ, आठ छिगू अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। आगे देखें स्टूडेंट्स पंद्रहवा क्वेश्चन, सरल कीजिए, रूट एक सौ छिहत्तर प्लस चौबीस सौ एक, तो चौबीस सौ एक होता है उनचास का, चौबीस सौ एक है उनचास, तो ये हो जाएगा रूट एक सौ छिहत्तर प्लस उनचास, तो ये हो जाएगा रूट दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस होता है पंद्रह का स्क्वायर, तो इसका मान आ जाएगा पंद्रह। आगे देखिए स्टूडेंट्स सोलहवां क्वेश्चन, एक शहर की जनसंख्या प्रतिवर्ष पांच प्रतिशत की दर से बढ़ रही है, वर्तमान जनसंख्या एक, एक लाख पिचासी हजार दो सौ बीस है, तो तीन वर्ष पहले इसकी जनसंख्या कितनी थी? वर्तमान जनसंख्या कितनी है? एक लाख पिचासी हजार दो सौ बीस। कितनी दर से बढ़ रही है? पांच प्रतिशत, तो पहले बीस इक्कीस, फिर बीस बटा इक्कीस, बीस बटा इक्कीस।
बीस बटा इक्कीस। तो इन सबको मल्टीप्लाई करने पर यह कटेगा बीस बार, बीस इंटू बीस, बीस इंटू आठ हजार, आठ इंटू दो सोलह, एक लाख साठ हजार। आगे देखिए स्टूडेंट सत्रहवा क्वेश्चन, किसी वस्तु को 3360 में बेचने पर 12% का लाभ प्राप्त होता है, तो केवल 8% लाभ प्राप्त किया जाना हो तो वस्तु का विक्रय मूल्य होना चाहिए। तीन हजार तीन सौ साठ बटा एक सौ बारह इंटू एक सौ आठ, चार से चार दूनी आठ, चार छह चौबीस, चार संते अट्ठाईस, सत्ताईस, चार से चार दूनी आठ, चार, चार दूनी आठ, चार आठ बत्तीस, अट्ठाईस, तीन हजार तीन सौ साठ बटा अट्ठाईस इंटू सत्ताईस, अट्ठाईस इंटू सत्ताईस, तो ये अट्ठाईस से जाएगा तीन हजार तीन सौ साठ में अगर अट्ठाईस का भाग देंगे अपन एक बार, अट्ठाईस कितना चला गया पाँच, दो बार, तो ये हो जाएगा सत्ताईस इंटू एक सौ बीस, सत्ताईस, सत्ताईस सौ प्लस चौवन, सत्ताईस और चौवन, सत्ताईस और चौवन दो सौ सत्तर और दो सौ सत्तर, ये हो जाएगा दो सौ सत्तर और चौवन तीन सौ चौबीस, तीन हजार दो सौ चालीस। आगे देखें स्टूडेंट्स अठारहवां क्वेश्चन, पी और क्यू क्रमशः चौदह सौ और अठारह सौ के निवेश के साथ एक व्यापार शुरू करते हैं। पी और क्यू चौदह सौ और अठारह सौ के साथ एक व्यापार के वे लाभ के आधे हिस्से को व्यवसाय के संचालन में रखते हैं और शेष हिस्से को अपने निवेश में बांट लेते हैं। यदि उनके लाभ में उनके हिस्से का अंतर सैंतालीस है तो कुल लाभ तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, दो से सात बार, ये दो से नौ बार, अंतर कितना है सैतालीस, सैतालीस बटा दो, सैतालीस बटा अंतर कितना है दो, तो नौ और सात सोलह इंटू सोलह इंटू दो, तो दो से दो सैतालीस इंटू सोलह, सैतालीस इंटू सोलह, सैतालीस को सोलह से मल्टीप्लाई करने पर सात सौ बावन रुपया। आगे देखें स्टूडेंट्स उन्नीसवां क्वेश्चन, क्रमशः सोलह पॉइंट चार सेमी और सत्रह पॉइंट दो सेमी ऊंचाई वाले दो लंबवर्तीय शंकु जिनके आधार की त्रिज्या आठ पॉइंट चार सेमी है, इन दोनों शंकुओं को पिघलाया जाता है और गोले के रूप में डाला जाता है। गोले का व्यास ज्ञात कीजिए।
गोले का व्यास ज्ञात कीजिए। तो आर वन आर वन बराबर आर वन बराबर कितनी हो जाएगी? आठ आठ पॉइंट चार। Are to बराबर आठ पॉइंट चार, एच वन बराबर सोलह पॉइंट चार और एच टू बराबर हो जाएगी सत्रह पॉइंट दो। तो शंकु का आयतन एक बटा तीन पाई आर वन का स्क्वायर, आर वन वन का स्क्वायर प्लस एच प्लस एक बटा तीन पाई are to का स्क्वायर और एच टू बराबर चार बटा तीन पाई आर क्यूब, चार बटा तीन पाई आर क्यूब. ये हो जाएगी एक बटा तीन pi r square H one plus H two बराबर चार बटा तीन pi r cube. R one बराबर are to को कॉमन ले लिया तो r square r square H one, r square H one plus H two बराबर चार आर क्यूब. पाई से पाई चला गया, तीन से तीन ऊपर चला गया था। अब इधर लिख लेते हैं अपन, इधर आ जाएगा आर स्क्वायर आर स्क्वायर आठ पॉइंट चार का स्क्वायर सोलह पॉइंट चार प्लस सत्रह पॉइंट दो बराबर चार आर क्यूब. तो ये हो जाएगा आठ पॉइंट चार का स्क्वायर, आठ पॉइंट चार का स्क्वायर इंटू तैंतीस पॉइंट, इन दोनों को जोड़ने पर तैंतीस पॉइंट छः बटा चार इधर और इधर आ जाएगा आर क्यूब. ये हो जाएगा आर, ये आठ पॉइंट चार का स्क्वायर, आठ पॉइंट चार का स्क्वायर इंटू आठ पॉइंट चार बराबर आर क्यूब, आर बराबर आठ पॉइंट चार, व्यास बराबर डी बराबर हो जाएगा सोलह पॉइंट सोलह पॉइंट आठ। आगे देखिए स्टूडेंट्स उन्नीस बीसवा क्वेश्चन। एक दुकानदार हर चार महीने में एक बार दस प्रतिशत की छूट देता है। यदि कोई व्यक्ति इस योजना के तहत एक वस्तु को दिसंबर में पच्चीस हजार पाँच सौ पंद्रह में खरीदता है तो जनवरी में उस वस्तु का प्रारंभिक मूल्य ज्ञात कीजिए। हर चार महीने में कितने की छूट? दस प्रतिशत की, दस प्रतिशत की छूट देता है।
तो दस से कितना हो जाएगा? दस से नौ, फिर दस से नौ, फिर दस से नौ। तो ये हो जाएगा दस इंटू दस इंटू दस एक हज़ार, नौ इंटू नौ, ये हो जाएगा सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस। तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह बटा सात सौ उनतीस इंटू सात सौ उनतीस इंटू एक हज़ार। ये सात से तीन, ये पैंतीस बार चला जाएगा, पैंतीस हज़ार। आगे देखिए स्टूडेंट्स इक्कीसवां क्वेश्चन, यदि रूट दस बराबर तीन पॉइंट एक छः, रूट दस बराबर कितना है? तीन पॉइंट एक छः, तो रूट तीस बटा नौ का मान, रूट तीस बटा नौ का मान, तो रूट तीस बटा नौ, तो ये हो जाएगा रूट तीन इंटू दस बटा तीन इंटू तीन, तीन से तीन चला जाएगा, ये हो जाएगा रूट दस बटा रूट दस बटा रूट दस बटा, ये रूट दस नहीं, दस रूट दस बटा तीन, दस बटा तीन, तो इसका मान हो जाएगा तीन पॉइंट एक छः बटा रूट तीन का मान हो जाएगा एक पॉइंट सात तीन, एक पॉइंट सात तीन, इससे ये काटने पर चला जाएगा एक पॉइंट आठ, एक पॉइंट आठ, एक पॉइंट आठ। आगे देखिए स्टूडेंट्स बाईसवां क्वेश्चन, कोई पुरुष पी से क्यू तक पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलकर जाता है और क्यू से पी तक तीन किलोमीटर घंटे की चाल से वापस आता है, पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल, तो औसत चाल का फॉर्मूला होता है, औसत चाल का होता है दो टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई, तो हो जाएगा दो इंटू पाँच इंटू तीन बटा एक्स प्लस वाई पाँच तीन आठ, तो पाँच दूनी दस, दस तिया तीस, तीस बटा आठ, आठ तिया चौबीस, तीन पॉइंट पिचहत्तर किलोमीटर प्रति आवर। आगे देखें स्टूडेंट्स तेईसवां क्वेश्चन, एक व्यक्ति चार प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष के लिए पाँच हजार लेता है, वह दो वर्ष के लिए छह पॉइंट पच्चीस प्रतिशत की दर पर अन्य व्यक्ति को दे देता है, प्रतिवर्ष लेन देन में उसका लाभ दिया कितने में था? चार प्रतिशत में, दिया कितने में? छह पॉइंट पच्चीस, कितने अधिक में दिया? दो पॉइंट पाँच, दो पॉइंट पाँच एक साल का, दो साल का हो जाएगा पाँच प्रतिशत, तो पाँच हजार बटा सौ इंटू पाँच प्रतिशत, तो दो जीरो से दो जीरो, पचास इंटू पाँच, दो सौ पचास रुपये, आगे देखें आगे देखें स्टूडेंट्स, यदि सत्ताईस की घात बीस भाग सत्ताईस की घात दस बराबर तीन की घात के है तो के का मान ज्ञात कीजिए। तो सत्ताईस की घात कितनी है? बीस भाग भाग को मल्टीप्लाई में हो जाएगा सत्ताईस की घात माइनस हो जाएगा दस, सत्ताईस की घात माइनस दस बराबर तीन की घात के, तो ये हो जाएगा सत्ताईस की घात कितनी? दस बराबर तीन की घात के, सत्ताईस तीन तीन नौ तीन, तो ये हो जाएगी तीन की घात तीन और फिर इसकी घात दस बराबर तीन की घात के, तो ये हो जाएगी तीन की घात तीस बराबर तीन की घात के, तो आधार समान के बराबर तीस। धन्यवाद स्टूडेंट्स, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा।